तुनिया को पागल बनाने के लिए मैं अपना काम बड़े ही दिल लगा के कर रहा था तब ही हेड़कौाटर से मेसेज आया कि आपको मिशन के लिए निकलना पड़ा है मैंने आव देखाना ताव सीधा अपना टेंकर लेकर निकल गया मिशन के लिए सूतरों से मुझे पता चला कि इस बार का मिशन बहुत ही जान लेवा है इसलिए राजस्तान के महान राजा महाना परताब जी का अशिरवाद लिया और मैं निकल गया मिशन के लिए इस बार मुझे पुषकर की जहरीली घाटियों से होते वे सीधा अफरीका के जंगलों में जाना था जहां जंगल में पाए जाने वाले जानवरों की जनौम सिक्वेंसिंग की रिपोर्ट मुझे हेड़कॉर्टर देनी थी जंगल में सबसे पहले हमें पैंगविन दिखे जिन्होंने अपने टेस्ट कराने से साफ मना कर दिया और मुझे का चल पाग यहां से तब ही मेरी मुलाकात बड़े शान सुभाओ के लकड़ बक्कों से हुई मिशन की बीच में एजन्ट धंगदेरे ने मेरे लिए एनरजी ड्रिंग की विवस्ता की एजन्सि को मुझे भरोसा नहीं था इसलिए उन्होंने अपना एक और खूफी आजंट मेरे पीछे लगा दिया था मैं रिपोर्ट लेके वापस निकला ही था तब ही मैंने देखा रास्ते में एक शक्स अपने ड्रोन की टेस्टिंग कर रहा था सूत्रों के मताबिक मेरी जिनम सिक्वेंसिंग की रिपोर्ट ने एजनसी में आग लगा दे थी इसलिए मैं बड़ा खुश था लेकिन बात में मुझे पता चला कि वो आग तो सच में लग गई जिसे बुजाने के लिए एजन्ट इल्लू अपने जान पर खेल गए और उस पर बरफ के गोले बार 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 फेके और आखिरकार एजन्ट इल्लू की मेहनत रंग लाई और आग बुज गई बहले ही एजन्ट इल्लू ने अपनी जान पर खेल कर उस आख को बुजाया है लेकिन अगर मैं वीडियो नहीं बनाता तो खिसको पता नहीं चलता एजन्सी मेरे इस काम से इतनी खुश है कि उन्होंने शाम को मेरा सम्मान किया ऐसे ही जानले मां मिशन देखने के लिए जुड़े रहे हमारे चनल से ठैंक्यू